हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? I hope you all are good and well. तो यहाँ इस वीडियो में आज हम Miscellaneous Exercise जो है चैप्टर नंबर 13 की वो पूरी खत्म करने वाले हैं। हमारे 10 क्वेश्चन बचे हुए थे, वो 10 के 10 क्वेश्चन हम इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करें हम क्वेश्चन नंबर 20। यहाँ पे वही आपको डेरिवेटिव फाइंड करना है और आपको नहीं कहा है कि कौन सा मेथड आपको लगाना है। तो जब भी मैं क्वेश्चन में दी, कोई भी मेथड नहीं दिया हो तो मैंने आपको यहाँ पे कहा है कि आप यहाँ पे डायरेक्ट मेथड लगा लो, क्योंकि डायरेक्ट मेथड आपका आइडेंटिटी बेस्ड मेथड है और सारे फॉर्मूला बेस्ड मेथड है, तो आप वहाँ पे ईजिली फॉर्मूला जहाँ पर भी हमारे पास होता है तो हम वहाँ पे ईजिली उसको सॉल्व कर सकते हैं। तो यही मेथड हम ले रहे हैं। तो जब भी इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करो, ये 8 9 10 11 ये फॉर्मूला आपके माइंड में होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे दो फंक्शन दिख रहे हैं। लेट के यहाँ पे जो हमारा u है वो हमारा a plus b sine x है और लेट के हमारा v जो है वो c plus d cos x है। तो इस u और v में क्या रिलेशन है? U यहाँ पे क्या है, डिवाइड बाय v है। That means यहाँ पे u upon v का हमें डेरिवेटिव फाइंड करना है। तो u upon v का डेरिवेटिव हम कैसे फाइंड करते हैं? V का स्क्वायर कर देते हैं, v को ऐसे ही रखते हैं, then u का डेरिवेटिव, then minus, और फिर u को ऐसे ही रखते हैं, v का डेरिवेटिव, ऐसे ही हम फाइंड करते हैं। तो यही चीज़ आपको इन फंक्शंस में इनमें देखनी, क्वेश्चन के अंदर देखना है, दो फंक्शन है तो कैसे हम इसको सॉल्व करें। तो u upon v easily हमें पता चल गया। नाउ अब इस क्वेश्चन को इसी फॉर्म में लिख लेते हैं, जहां v square है तो वहां पे क्या लिखेंगे, c plus d cos x का whole square. Now v as it is, तो c plus d cos x as it is रह जाएगा और d by d x of a plus b क्या हो जाएगा यहाँ पे, sin x हो जाएगा। ठीक है, फिर आपका यहाँ पे क्या होगा, माइनस आएगा, फिर आपका a plus b sine x का डेरिवेटिव हो चुका है तो ये a plus b sine x आपका एज इट इज रहेगा और आपका यहाँ पे क्या होगा, हो जाएगा d by d by d by d x of c plus d आपका हो जाएगा यहाँ पे कॉस एक्स हो जाएगा। तो ये तो हमने अपने फॉर्मूले के फॉर्म के अकॉर्डिंग इसको अरेंज कर दिया। अब यहाँ पे आपको किसका डेरिवेटिव फाइंड करना है, पहले इसका फाइंड करना है, देन आपको इसका फाइंड करना है। तो एग्जाम में आपको एक एक स्टेप करके लिखने की जरूरत नहीं, आप सीधा यहाँ पे d by d x a plus b sine x जो भी आ रहा है, यानी कि आपका यहाँ पे बी कॉस एक्स आएगा तो आप सीधा लिख सकते हो। अब मैंने लास्ट वाले वीडियो में सबको जब साथ का साथ सॉल्व करके समझाया ना, तो कुछ बच्चों को दिक्कत हो रही थी वहां पे समझने में, तो मैं इनके डेरिवेटिव अलग अलग फाइंड करके दिखाती हूँ। मैं यहाँ पे you dash, या ये आपका you dash है ना, ये वाला you dash अलग कैलकुलेट करती हूँ, we dash अलग कैलकुलेट करती हूँ, फिर हम यहाँ पे पुट कर लेंगे। जिसको समझ में आ गया वो सीधा सॉल्व करके यहाँ पे रख देना, जिसको नहीं समझ में आया वो ये दो स्टेप देखना है, बट एग्जाम में इन दोनों स्टेप को लिखने की जरूरत नहीं है। तो ये एक्चुअल में ये हमारा क्या है, you dash है और ये हमारा क्या है यहाँ वी डैश है। तो you dash आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, a plus b sine x का यहाँ पे डी बाई डी एक्स हो गया। तो अब आप यहाँ पे फिर से देखो, जब भी किसी के सामने डी बाई डी एक्स आता है और बीच में आपका दो फंक्शन है, तो इसके बीच में क्या रिलेशन है, प्लस का रिलेशन है, तो u प्लस we वाली चीज लगी, u प्लस we वाला फॉर्म लगेगा। तो u प्लस we के अंदर क्या होता है, d बाई डी एक्स दोनों के पास आ जाता है। तो यहाँ पे हो जाएगा d by d x of a के पास अलग आ गया और d by d x of b के पास अलग आ गया, तो ये b साइन एक्स हो गया। अब समझ में आ रहा है ना, छोटा स्टेप होता है समझ में आ रहा है। यहाँ पे आप बहुत कंफ्यूज हो रहे थे कि बड़ा बड़ा सारा एक साथ चल रहा था तो समझ में नहीं आ रहा था आपको कि क्या कहाँ पे क्या हो रहा है। तो d by d x of a, तो क्वेश्चन में आपको कहा था कि a तो कांस्टेंट है, a b c d सारे कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या होता है, जीरो होता है। तो यहाँ पे कांस्टेंट का डेरिवेटिव तो हो गया यहाँ पे जीरो। अब देखो सेकंड वाला किस फॉर्म में है, साइन एक्स आपका यहाँ पे वेरिएबल की तरह है और b आपका यहाँ पे क्या है, कांस्टेंट है। तो जहाँ पे x है तो जहाँ x है तो इसी का यहाँ पे डेरिवेटिव होगा। तो ये जो हमारा सेकंड पार्ट है इसका d by d x of b sine x, ये इस फॉर्म में फिफ्टीन फॉर्मूले की फॉर्म में है कि d by d x of constant into variable की फॉर्म में। तो इस तरीके में क्या होता है, कांस्टेंट आगे आ जाता है और वेरिएबल का डेरिवेटिव यहाँ पे हम फाइंड कर लेते हैं। तो यहाँ पर भी आपका b आगे आ जाएगा और d by d x of क्या हो जाएगा, यहाँ पर साइन एक्स हो जाएगा। तो जीरो में कुछ भी ऐड करो वही टर्म आती, तो इसको तो हम एज इट इज रहने देते हैं, यानी कि जीरो को हटा देते हैं। और d by d x of sine x हमें पता है क्या होता है, कॉस एक्स होता है। तो यानी कि you dash जो है, यानी कि d by d x of a plus b sine x आपका यहाँ पे क्या आ रहा है, बी कॉस एक्स हो रहा है। तो मैं फिर से कह रही हूँ ये स्टेप आपको लिखने की जरूरत नहीं है, ये सिर्फ मैं आपको समझाने के लिए लिख रही हूँ। तो d by d x of c plus d cos x, तो c plus d cos x क्या होगा, सेम यहाँ पर भी आ, आपका यहाँ पे क्या है, ये भी आपका u प्लस we की फॉर्म में, तो यहाँ भी d बाई डी एक्स इसके पास भी चला जाएगा, d by d x c के पास भी चला जाएगा। और आप यहाँ पे क्या देख रहे हो, कांस्टेंट वेरिएबल के साथ में मल्टीप्लाई है, तो हम यहाँ पे इस तरह से कांस्टेंट को आगे लिख लेते हैं, c प्लस डी को हमने आगे कर दिया और d बाई डी एक्स हमने किसका कर दिया, यहाँ पे कॉस एक्स का कर दिया। तो d by d x of c, c आपका कांस्टेंट है, कांस्टेंट का डेरिवेटिव क्या होता है, यहाँ पे जीरो हो जाता है। देन प्लस डी आपका यहाँ पे as it is, d by d x of cos x क्या होता है, जैसे ही को दिख रहा है माइनस का साइन आ जाएगा, जैसे साइन का कॉस होता है वैसे कॉस का साइन होता है, सिर्फ यहाँ पे पॉजिटिव होता है, ये आपका नेगेटिव होता है। तो जीरो में कुछ भी ऐड करो वही टर्म आती है, तो आपका यहाँ पे यही टर्म आएगी, लेकिन यहाँ प्लस माइनस, ये माइनस बाहर आ जाएगा, तो माइनस का डी यहाँ पे क्या हो जाएगा, साइन एक्स हो जाएगा, यानी कि d by d x of c plus d यहाँ पे कॉस एक्स आपका माइनस का डी साइन एक्स हो जाएगा। ठीक है, तो ये दोनों स्टेप नहीं लिखना, सीधा आप यहाँ पे आंसर लिख लो। तो सीधा हम यहाँ पे आंसर लिख देंगे, तो ये क्या हो जाएगा आपका c plus d cos x हो गया और ये आपका बी कॉस एक्स हो गया। देन माइनस यहाँ पे हमारे पास फॉर्मूला का है और यहाँ पे a plus b sine x हो गया और ये माइनस का डी साइन एक्स हो गया और डिनोमिनेटर आपका यहाँ पे क्या हो गया, as it is c plus d cos x का स्क्वायर। ठीक है, अब क्या करना है, बस हो गया सॉल्व, आगे नहीं सॉल्व करेंगे नहीं। अब आप इसको क्या करना है, आपको पूरा डेरिवेटिव फाइंड करने तक ही सॉल्व नहीं, अब आपको आगे सॉल्व भी करके दिखाना है। तो अब यहाँ पे हम क्या करें, बी कॉस एक्स को इस ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करें और माइनस के डी साइन एक्स को हम यहाँ पे इस ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करें और उसके बाद देखते हैं कि यहाँ पे क्या और कट रहा है, नहीं कट रहा, तो क्या कॉमन आ रहा है, तो हम इसको फाइनली सॉल्यूशन तक लेके जाते हैं। तो b cos x into c क्या हो जाएगा, तो बी पहले आता है तो बी सी लिखेंगे, बी सी कॉस एक्स हो जाएगा। देन यहाँ पे plus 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 b into d, तो ये आपका यहाँ पे हो जाएगा b d cos x into cos x आपका यहाँ पे हो जाएगा कॉस टू टाइम यानी cos square x minus minus ये हमने सीधा यहाँ पे क्या कर दिया, प्लस कर दिया, इस माइनस से सीधा हमने इसको प्लस कर दिया। अब डी साइन एक्स यहाँ पे ए से मल्टीप्लाई होगा तो ए डी साइन एक्स होगा, ठीक है। फिर d sine x b sine x से होगा तो यहाँ भी प्लस आएगा क्योंकि ये माइनस को हम पहले ही यहाँ पे आगे लेके जा चुके हैं, वन बाय वन स्टेप नहीं देख रहे कि पहले इस माइनस को यहाँ लेके जाओ फिर यहाँ, ये माइनस हमने सीधा इसको दे दिया और इसने इस माइनस को मिला के यहाँ पे प्लस कर दिया। तो अब सारे प्लस है, ये यहाँ भी प्लस है, ये भी प्लस है, ये भी प्लस है, ये भी प्लस है, ठीक है। इस साइन को अच्छे से समझना। अब बी डी यहाँ पे क्या हो जाएगा, b d sine square x हो जाएगा और डिनोमिनेटर आपका यहाँ पे सेम रहेगा, c plus d cos x का स्क्वायर, ठीक है। समझ में आ गया। मैंने माइनस को यहाँ ना दे करके इस वाले नेगेटिव को सीधा यहाँ पे दे दिया तो ये प्लस हो गया। अब कुछ भी यहाँ पे नेगेटिव नहीं समझ में आ रहा तो एक स्टेप यहाँ पे आगे और लिख लो कि ये यहाँ पे प्लस करके लिख दो, जैसे ये लिखा हुआ है ना यहाँ पे प्लस है, अब ये सीधा इससे मल्टीप्लाई होकर सब टर्म प्लस आ रही ना, वैसे यहाँ पे भी ऐसे ही हो रहा है। अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, आपका कुछ कॉमन आ रहा है कि जिससे हमारी कुछ टर्म कम हो जाए, तो देखो इन दोनों में से तो आपका कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा, बी सी है, ए डी है, कॉस एक्स है, साइन एक्स है, तो इसको तो हम ऐसे ही लिख देते हैं b c cos x plus a d sine x, ये तो हमने एज इट इज लिख दिया। इन दोनों में से कुछ कॉमन आ रहा है, इसमें बी डी है, इसमें भी बी डी है, तो दोनों में से बी डी कॉमन आ रहा है तो हमने यहाँ पे बी डी कॉमन ले लिया। अंदर क्या बचा, यहाँ से बचा आपका साइन स्क्वायर एक्स बचा, यहाँ से क्या बचा, प्लस का कॉस स्क्वायर एक्स बच रहा है। तो आपको याद है ना क्लास टेंथ की identity, sine square theta plus cos square theta क्या होता है, वन होता है ना। तो इसकी वैल्यू आपकी यहाँ पे कैसे आ गई, इक्वल आ गई वन बाय आइडेंटिटी से। तो आइडेंटिटी कौन सी है, देखो एग्जाम में तो आपको सब कुछ लिख करके बताना है, d by d x of sine x क्या होता है, कॉस एक्स क्या होता है, तो साइड में सारा लिख करके बताना है। जैसे यहाँ पे लिखोगे sine square theta plus cos square theta में पता है क्या होता है, वन होता है। और यहाँ पे भी ऊपर भी आपको यहाँ पे लिख के बताना है d by d x of sine x क्या होता है, तो वो होता है हमारा कॉस एक्स, और d by d x of cos x क्या होता है, तो वो होता है हमारा माइनस का साइन एक्स होता है। सारी आइडेंटिटी जो भी यूज करें हमें लिख के बतानी है। बस अब ये वन हो गया, अब इसका आगे तो मुझे कोई सोल्यूशन दिख नहीं रहा, तो बस इसको हम लिख लेते हैं B C cos x plus A D sine x, फिर आपका यहाँ पे क्या हो गया प्लस का बी डी बच गया तो वन हो गया, और divided by C plus D cos x का होल स्क्वायर। ये हमने यहाँ सोल्यूशन हो गया। अब इससे आगे इसका कोई सोल्यूशन नहीं होगा। और u अपॉन we में आप हमेशा याद रखना कि डिनोमिनेटर का कुछ नहीं होता, जो होगा वो न्यूमरेटर का ही होगा। नाउ 21 देखते हैं। तो नाउ 21, तो यहाँ भी d by d x of sine of x plus a divided by cos x. तो यहाँ पे भी आपको क्या दिख रहा है, न्यूमरेटर को अगर आप u ले लेते हो तो ये हमने न्यूमरेटर को u ले लिया और डिनोमिनेटर को हमने अगर v ले लिया, तो अब देखो यहाँ पे u अपॉन v में क्या रिलेशन है, u और v में क्या रिलेशन है, तो बीच में आपका क्या रिलेशन है, डिवाइड का रिलेशन है। दैट मीन्स वही आपका फॉर्मूला लगेगा, u अपॉन v का आपको यहाँ पे डेरिवेटिव फाइंड करना है। तो u अपॉन v का डेरिवेटिव आप कैसे फाइंड करते हो, तो u अपॉन v का डेरिवेटिव हम फाइंड करते हैं डिनोमिनेटर का स्क्वायर, फिर v as it is, u का derivative, then minus u as it is और v का डेरिवेटिव। इसी तरीके से फाइंड करते हैं ना, सिंपल। तो वही हम यहाँ पे लिख रहे थे। देखो अब तो हम चैप्टर के एंड में आ गए हैं और मु-, अब मुझे लगता है कि आपको सब कुछ चीज़ अच्छे से समझ में आ गई है, तो मुझे ओवर एक्सप्लेन नहीं करना है कि आप खुद वीडियो को देख के बोर हो जाओ, ठीक है। तो सिर्फ आप यहाँ पे सोल्यूशन को देखो, पहले आपको आता है तो आप खुद सॉल्व करो, नहीं आता है तो आप सोल्यूशन देखो। तो ये आपका यहाँ पे कॉस एक्स हो गया, then cos x का एज इट इज रखेंगे और डेरिवेटिव होगा न्यूमरेटर का, तो न्यूमरेटर का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, sine of x plus a हो जाएगा। तो दोनों स्मॉल ब्रैकेट नहीं लगाते, एक बड़ा ब्रैकेट लगाते हैं। फिर ये आपका, अ, जो आइडेंटिटी का माइनस आ गया, देन आपका यहाँ पे sine of x plus a तो एज इट इज रहेगा और डी बाई डी एक्स आपका यहाँ पे किसका होगा, कॉस एक्स का होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कॉस एक्स आपका एज इट इज रह गया, d by d x of sine x क्या होता है, तो हम यहाँ साइड में लिख लेते हैं कि हमें पता है d by d x of sine x जो होता है वो आपका यहाँ पे होता है कॉस एक्स होता है। तो हम यहाँ पे सीधा क्या लिख सकते हैं, कॉस एक्स प्लस ए लिख सकते हैं, ठीक है। देखो इसकी एक चीज और मैं आगे समझाती हूँ, अभी आप यहीं तक समझो। जैसे साइन एक्स का कॉस एक्स होता है ना, तो यहाँ पे भी साइन एक्स प्लस ए का भी कॉस एक्स प्लस ए हो जाएगा। Then minus sine x plus a है और d by d x of cos x क्या होता है, तो ये तो हमें पता है d by d x of को दिखता ही, जैसे ही आपको को दिखे माइनस में, माइंड में आपके माइनस आ जाना चाहिए, साइन का कॉस, कॉस का साइन हो जाता है, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पे क्या हो गया, माइनस का साइन एक्स हो गया और डिवाइड में आपका यहाँ पे हो गया कॉस स्क्वायर एक्स हो गया। तो देखो एक चीज जो मुझे समझानी थी वो मैं यहाँ पे आपको फिर से बताती हूँ। हमारे पास क्या होता है, आ, रुको एक मिनट, यहाँ देखो d by d x of आपके पास क्या है, साइन एक्स। अगर d by d x of sine x है तो आप सीधा लिख सकते हो यहाँ पे कॉस एक्स होता है, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पे क्या होता है, मैं सीधा साइन एक्स के पावर में कोई नंबर ले लूँ, तो यानी कि मैंने यहाँ पे ले लिया लाइक कि d by d x of sine x की पावर ना लेकर के, चलो मैं एक्स स्क्वायर कर देती हूँ, ठीक है, पावर का हम बाद में देखेंगे। मैंने यहाँ पे एक्स ना करके यहाँ पे साइन एक्स स्क्वायर कर दिया, तो क्या अभी भी कॉस एक्स स्क्वायर ही आएगा और कुछ नहीं आएगा? कि हमें पता है साइन का कॉस होता है तो हमने साइन का कॉस कर दिया, लेकिन ऐसे नहीं होता है। सिर्फ यहाँ पे सिंपल, क्योंकि d by d x of जो x होता है वो वन होता है, तो हमें इसको आगे सॉल्व नहीं करते, फॉर्मूला में हम एज इट इज याद करते हैं। लेकिन अगर x की जगह पे कोई भी यहाँ पे टर्म आ जाती है तो हम यहाँ पे उसके बाद में लेबनीज प्रोडक्ट रूल लगाते हैं। तो लेबनीज प्रोडक्ट रूल क्या होता है, तो एक्चुअल में जो हमारा फॉर्मूला है उसमें साइन का कॉस हुआ है, एक्स का कुछ नहीं हुआ है, एक्स का हमने डेरिवेटिव नहीं फाइंड किया, हमने यहाँ पे d by d x of sine का किया, साइन का क्या हो गया, कॉस हो गया। फिर इसके बाद में जो भी यहाँ पे साइन का एंगल है उसका भी d by d x होता है, लेकिन यहाँ इसकी वैल्यू जो कि वन होती है तो हम इसको नहीं लिखते हैं। तो सेम यहाँ पर भी क्या होगा, जैसे ये बाय लेबनीज रूल के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट रूल होता है, तो आपने साइन का कॉस कर दिया, उसके बाद हर एक का डेरिवेटिव होगा, अगर पावर लगी हुई है तो पावर का भी होगा, जितनी टर्म यहाँ पे होगी सबका होता है। तो साइन का कॉस हो गया और एक्स का d by d x of x यानी वन हो गया, तो वन यहाँ पे कॉस एक्स इंटू वन होके ये आपका क्या हो गया, फिर से कॉस एक्स हो गया। अब अगर यहाँ पे साइन एक्स स्क्वायर तो साइन का तो कॉस हो गया, अब एक्स स्क्वायर बच गया ना, तो इसका अब यहाँ पे क्या होगा, डेरिवेटिव फाइंड होगा। तो d by d x of x square आपका क्या होता है, d by d x of x square हमारे पास होता है, जो पावर है वो आगे आ जाती है और इसमें से एक पावर कम हो जाती है, तो ये टू एक्स हो गया, तो इसका आंसर आपका two x cos x square आएगा, ठीक है। अगर यहाँ पे पावर ना होके आपकी पावर यहाँ बाहर आ जाती है, एक्स स्क्वायर ना होके ये साइन एक्स का होल स्क्वायर हो जाता है, तो पहले वही d by d x of x की पावर एन वाला फॉर्मूला लगेगा, एन पहले, पावर पहले सॉल्व होगी, तो यहाँ पे आपको ये देखना है कि किसका डेरिवेटिव पहले होता है, सीधा साइन का डेरिवेटिव नहीं होगा। अगर यही क्वेश्चन आपका इस तरीके से आ जाता कि साइन एक्स की पावर थ्री, इस तरह से क्वेश्चन आ जाता, तो आपको यहाँ पे कोई वेरिएबल सोचना है कि लेट मेरा जो साइन एक्स है वो मेरा यू है, साइन एक्स मेरा क्या है यहाँ पर यू है, तो ये क्वेश्चन क्या हो जाता है आपका d by d x of u की पावर थ्री हो जाता है। तो ये आपको यहाँ पे पहले पावर का डेरिवेटिव फाइंड करना पड़ेगा। तो पावर के डेरिवेटिव का फॉर्मूला क्या होता है, पावर आगे आ जाती है और यू की में से एक पावर यहाँ पे कम हो जाएगी। तो अगर ओनली you होता तो यही हमारे पास आंसर होता है, थ्री इंटू यू की पावर टू होता। लेकिन यहाँ पे यू की जगह कौन है, साइन एक्स है, तो ये ऐसे नहीं होगा। तो ये कैसे हम इसको सॉल्व करेंगे, पहले पावर सॉल्व होगी, अभी साइन एक्स का कुछ नहीं देख रहे हैं हम, सिर्फ पावर, पावर के डेरिवेटिव कैसे फाइंड होता है, पावर आगे आ जाती है और जिसकी भी, भी वो पावर है उसमें से एक पावर कम हो जाती है। तो ये तो हमने पावर का किया।
अब आपका यहाँ पे कौन बच गया, साइन बच गया, तो d by d x of अब यहाँ पे कौन होगा आपका, साइन एक्स होगा। तो d by d x of sine x आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, d by d x of sine x आपका यहाँ पे हो जाएगा कॉस एक्स। तो ये हो गया कॉस एक्स। अभी हमने साइन का किया है, साइन का क्या है, अब उसके बाद यहाँ पे क्या इसका होगा, d by d x of x का होगा। तो जितनी भी टर्म यहाँ पे होगी सबका डेरिवेटिव होगा, पावर का होगा, देन साइन का होगा, और साइन के मल्टीप्लाई, साइन के एंगल में जो है वो होगा। अगर ये एक्स स्क्वायर होता तो d by d x of यहाँ पे एक्स स्क्वायर हम यहाँ पे कर दें। तो इसको हम क्या कहते हैं, लेबनीज प्रोडक्ट रूल बोलते हैं। तो यही चीज़ मैं आपको यहाँ पर भी एक्सप्लेन करूँ, जैसे मैंने यहाँ पे कॉस था तो सीधा का सीधा साइन लिख दिया, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं होगा, d by d x of x plus a भी हमें करना पड़ेगा। तो d by d x of x plus क्या हो जाएगा, ये u प्लस we वाला रूल लगेगा यहाँ पे, तो d by d x x के साथ अलग आ जाएगा, then d by d x आपका यहाँ पे इस कांस्टेंट के साथ लगा जाएगा। तो कांस्टेंट तो हमें पता है जीरो होता है और d by d x हमारा वन होता है, तो वन प्लस जीरो वन होता है, इसीलिए मैंने यहाँ पे सीधा लिख दिया, ठीक है। तो ये आपको लेबनीज का प्रोडक्ट रूल आपको ध्यान रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और आगे आपके काम आएगा। अभी तो हमारे सिंपल सिंपल क्वेश्चन आ रहे हैं, लेकिन अगर एक साथ दो तीन चीज आ जाती है, पावर भी आ जाता है, इसके एंगल में भी स्क्वायर आ जाता है, तो वही लेबनीज का प्रोडक्ट रूल हमें यहाँ पे लगाना है। अब क्या करें, यहाँ पे इसको सॉल्व करें, तो सॉल्व करने में क्या दिख रहा है, सबसे पहले तो माइनस माइनस यहाँ पे हमें दिख रहा है प्लस हो जाता है, तो cos x cos x plus a minus minus ये हो गया plus sine x plus a और ये हो गया आपका यहाँ पे साइन एक्स हो गया। तो ये तो कोई मल्टीप्लाई हो नहीं रहे क्योंकि एक एक टर्म ही है यहाँ पे। तो अब आपके माइंड में आना चाहिए साइन कॉस, जहां भी देखो ट्रिग्नोमेट्री फॉर्मूला आपके माइंड में आ जाना चाहिए। तो ये क्या हो रहा है, कॉस सी कॉस डी या cos sorry A B formula लगेगा यहाँ पे, cos A cos B plus sine A sine B. याद करो कौन सा फॉर्मूला है ये, तो ये वाला है ना, cos A cos B plus sine A sine B. तो ये हमारा क्या फॉर्मूला होता है, cos of A minus B का फॉर्मूला होता है। याद आ गया, चैप्टर थ्री पढ़ा है ना तो याद आ जाएगा, नहीं आता तो पीछे जाके देखो एक बार। अभी फर्स्ट टाइम जब आप सॉल्व करो तो घबराना नहीं है, ओके। फर्स्ट टाइम अभी हम सॉल्व करें तो ये नहीं कि मैम बोलो कि वहाँ का यहाँ यूज आ गया, हम कैसे ध्यान में रखेंगे। आप एक दो एक बार भी चैप्टर कर लोगे, दूसरी बार प्रैक्टिस करने जाओगे ना, आपके माइंड में अपने आप आएगा। अब आप टेंथ क्लास के स्टूडेंट नहीं हो, इलेवेंथ क्लास के स्टूडेंट हो, तो आपका, आपको सब चीज़ अच्छे से समझ में आएगी, क्योंकि अब आप ज़्यादा कंसेप्ट क्लियर करके पढ़ोगे। जैसे आपने टेंथ में पढ़ाई की ना, देखना आपका बिल्कुल वैसे पढ़ाई नहीं चलेगी इस बार, आपके पढ़ाई का फोकस बिल्कुल डिफरेंट रहेगा, क्योंकि अब आप इलेवेंथ क्लास के स्टूडेंट हो गए हो। तो इजीली एक बार नहीं तो अगली बार प्रैक्टिस करोगे, तीसरी बार करोगे, तब तक आपको ये अपने आप समझ में आ जाएगा। और यहाँ तक आपने आंसर लिखा तब भी आपका ठीक है, और इसके आगे भी सॉल्व करें तो क्योंकि हमें अपने सॉल्यूशन को फाइनल आंसर तक लेकर जाना होता है। तो ये आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, cos A cos B plus sine A sine B, तो ये हम यहाँ पे लिखेंगे कॉस ए माइनस बी। तो ये हो गया कॉस, तो यहाँ पे साइड में लिखो अब ए कौन है, तो ए आपका यहाँ पर एक्स है, और बी कौन है, तो बी आपका यहाँ पे एक्स प्लस ए है। चाहे तो एक्स प्लस ए को ए ले लो, चाहे इसको बी ले लो, दोनों का आंसर यहाँ पे सेम ही आने वाला है। तो ये आपका कॉस ए प्लस बी आ रहा है, कॉस ए माइनस बी आ रहा है ना, तो x minus x plus a आ रहा है यहाँ पे।
ठीक है, और डिवाइड में तो आपका कॉस स्क्वायर एक्स था ही, तो अब इसको सॉल्व कर लो, तो ये आपका कॉस हो गया x minus plus minus x minus plus minus a, कहाँ का रूल कहाँ काम आ जाएगा वो यहाँ पे पता नहीं चलता, सारी चीज़ आपको याद रखनी है। एक्स से एक्स आपका यहाँ पे कैंसिल हो गया, तो ये आपका cos minus a upon cos square x हो गया। अब एक चीज़ यहाँ पे और याद रखना जो कि हमने ट्रिग्नोमेट्री पढ़ी है, कॉस माइनस थीटा क्या होता है, प्लस का कॉस थीटा होता है। क्या होता है, प्लस का कॉस थीटा होता है। और साइन माइनस थीटा क्या होता है, साइन माइनस थीटा आपका माइनस का साइन थीटा होता है। तो साइन का कोई एंगल नेगेटिव आता है तो वो नेगेटिव बाहर आता है, लेकिन कॉस में ऐसा नहीं होता है, वो नेगेटिव क्या बन जाता है, यहाँ पे पॉजिटिव बन जाता है। तो ये सारी चीज़ मैंने आपको समझाई हुई है, ये क्यों नेगेटिव होता है क्यों पॉजिटिव होता है, जो जिसका जो चैप्टर है उसके introduction में। तो कॉस ऑफ माइनस ए आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, cos A upon cos square x हो जाएगा। तो हम यहाँ तक भी आंसर लिख सकते हैं, या फिर हम इसको यहाँ पे वन बाय इसके साथ में मल्टीप्लाई कर सकते हैं ना, कॉस ए के साथ में वन का इस तरह से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो ये one by cos square x को जब मैंने अलग लिखा तो ये हो गया cos A into one by cos square x आपका क्या होता है, सेक्स स्क्वायर एक्स होता है। तो ये तो हमारा फाइनल आंसर हो गया। यहाँ तक आप आंसर लिखोगे तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे। तो वन बाय कॉस हमारा यहाँ पे क्या हो गया, वन बाय कॉस एक्स हमारा यहाँ पे आ, सेक एक्स हो गया। ठीक है, तो ये हमारा हो गया ट्वेंटी वन। Now next देखते हैं ट्वेंटी टू। अभी हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है। तो लेट की देखो ये आपके माइंड में अगर ये आ रहा है कि मैम यहाँ पे एक्स पावर फोर को हम अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसको भी मल्टीप्लाई करते हैं, इसको भी कर देते हैं, तो वैसे भी आप इसको सॉल्व कर सकते हो। और नहीं तो मैं यहाँ पे ऐसे भी कर सकती हूँ, मैं u को यहाँ पे एक्स पावर फोर ले लेती हूँ और v को मैं यहाँ पर five sine x minus three cos x ले लेती हूँ। तो इसके बीच में, दोनों के बीच में क्या रिलेशन है, एक्स पावर फोर और इसके बीच में क्या रिलेशन है, तो u इंटू we का रिलेशन है। तो जब हम इसका डेरिवेटिव फाइंड करेंगे तो यही इसी का तरीका लगाएंगे, यानी u को ऐसे ही रख दो, v का डेरिवेटिव कर लो, फिर प्लस v को ऐसे ही रख लो, u का कर लो, या पहले u का कर लो, v को ऐसे ही रख लो, क्योंकि प्लस साइन है तो ऑर्डर का कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे मल्टीप्लाई नहीं कर रही हूँ, जैसा मुझे क्वेश्चन दिया हुआ है मैं वैसे ही उसको सॉल्व कर रही हूँ। और अगर आप चाहते हो कि मैं एक्स पावर फोर को अंदर मल्टीप्लाई करके फिर सॉल्व करूँ तो आप कर सकते हो। मैं यहाँ वो मेथड इसलिए नहीं ले रही हूँ क्योंकि जब मैं एक्स पावर फोर को यहाँ पे मल्टीप्लाई करूंगी तो इसमें भी you into we लगाना पड़ेगा और इसमें भी you into we लगाना पड़ेगा, यानी दो बार मुझे लगाना पड़ेगा। तो इससे तो अच्छा है मैं एक बार ही you into we लगाऊँ ना, कि इस टर्म में इस टर्म में मैं अलग यहाँ पे यू रख लेती हूँ और इसको मैं अलग यहाँ पे वी रख लेती हूँ। तो मुझे यहाँ पे दो स्टेप ही आएगी, अगर मैं इसको अलग करूँ और इसको अलग करूँ तो मेरी चार स्टेप आएगी, तो जहाँ स्टेप कम हो हम वही काम करते हैं। तो u into we, तो यहाँ पे x पावर फोर को हम पहले एज इट इज रख लेते हैं, u को हमने एज इट इज रख लिया, v का डेरिवेटिव यानी d by d x of five sine x minus का थ्री कॉस एक्स हो गया। फिर पॉजिटिव साइन आता है इसके अंदर, फिर आप यहाँ पे अब किसको रखोगे, Five sine x minus three cos x को हम यहाँ पे एज इट इज रखेंगे और डी बाई डी एक्स हम यहाँ पे किसका करेंगे, एक्स की पावर फोर का। तो नाउ अब यहाँ पे x power four as it is हो गया। अब यहाँ पे देखो d by d x of यहाँ पे अब इन दोनों में, अब जिसके सामने जो डेरिवेटिव लगा है ना उसका रिलेशन चलेगा। जब डेरिवेटिव यहाँ लगा हुआ था तो इन दोनों में मल्टीप्लाई का रिलेशन था, अब डेरिवेटिव यहाँ लगा हुआ है तो इन दोनों में किसका रिलेशन है, u माइनस वी का रिलेशन है। तो u माइनस वी में क्या होता है, d बाई डी एक्स इसके पास भी आ जाता है, इसके पास भी आ जाता है। और अब साइन के साथ में कांस्टेंट है, कॉस के साथ में कांस्टेंट है, तो हमें पता है कांस्टेंट को हम आगे कर देते हैं और d बाई डी एक्स हमें जिसका डेरिवेटिव फाइंड कर सकते हैं उसके साथ लगा लेते हैं। तो फाइव को आगे कर दिया, d by d x sine x हो गया, देन माइनस थ्री को आगे कर दिया और डी बाई डी एक्स आपका क्या हो गया यहाँ पे कॉस एक्स हो गया। देन प्लस, अब यहाँ पे तो आपका बहुत सिंपल है, यहाँ पे तो एक ही टर्म है तो यहाँ इसी के साथ रहेगा, ठीक है। हम एक साथ डेरिवेटिव फाइंड करते हैं, अभी तो हम इसको एज इट इज लिख लेते हैं। फिर आप यहाँ पे देखो एक एक फॉर्मूला माइंड में रखना, फाइव आपका एज इट इज है, d by d x of sine x क्या होता है, तो यस बिल्कुल सही आपके माइंड में है, d by d x of sine x होता है कॉस एक्स। फिर minus three, d by d x of cos क्या होता है, को देखते हैं आगे खुल जानी चाहिए, यस नेगेटिव साइन आएगा, और d by d cos x क्या होता है, साइन एक्स होता है, साइन का कॉस होता है, कॉस का साइन होता है और यहाँ पे और नेगेटिव आता है इसके साथ में। फिर ये वाला ब्रैकेट तो आपका सेम रहेगा, five sine x minus three cos x और d by d x x power four, तो एक ही फॉर्मूला है हमारे पास पावर वाला, कौन सा वाला, d by d x of x की पावर एन, तो इसमें क्या होता है पावर आगे आती है और एक पावर कम हो जाती है, तो यहाँ पे भी पावर आगे आ गई और एक पावर यहाँ पे हो गई है कम। ओके, सिंपली हमने सॉल्व कर लिया। अब इसको डेरिवेटिव तो हमने कर लिया, यही नहीं छोड़ना है, आगे इसको फाइनल आंसर तक लेके जाना है, जब तक हम इसको सॉल्व कर सकते हैं वहां तक इसको लेके जाना है। तो ये फाइव कॉस एक्स हो गया, माइनस माइनस यहाँ पे प्लस आ गया और ये आपका थ्री साइन एक्स हो गया। देन प्लस यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, इसकी पावर को हम सॉल्व कर लें और इसको हम अंदर मल्टीप्लाई भी कर लेते हैं, तो मल्टीप्लाई हम बाद में करेंगे, पहले इसको लिख लेते हैं। Five sine x minus three cos x और ये आपका क्या हो गया फोर एक्स की पावर फोर माइनस वन, तो ये हो गया थ्री। आगे और सॉल्व कर सकते हैं, हम पावर को अंदर मल्टीप्लाई कर सकते हैं, तो हम यहाँ पे पावर को अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो मैंने आप देखो मेरे माइंड में सोल्यूशन आया कि मैं इस एक्स पावर फोर को अंदर मल्टीप्लाई कर दूं, इस फोर एक्स क्यूब को मैं अंदर मल्टीप्लाई कर दूं। अब लेकिन अभी मैं अपने मेथड से कर दूंगी तो आपको होगा मैम आपका पीछे से तो आंसर मैच ही नहीं हो रहा है एनसीईआरटी बुक से। तो जो एनसीईआरटी बुक का आंसर है ना मैं वही निकाल के बताती हूँ। तो उस एनसीईआरटी बुक के आंसर में क्या किया है, देखो एक्स क्यूब यहाँ पर भी है और एक्स फोर यहाँ पर भी है, तो एक्स फोर को हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, एक्स इंटू एक्स क्यूब लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। तो यहाँ पे क्या किया हुआ है, इस एक्स क्यूब को और एक्स एक्स क्यूब को यहाँ पे कॉमन ले लिया।
तो यहाँ एक्स क्यूब को कॉमन ले लिया तो यहाँ से सिर्फ क्या बचा, एक एक्स बचा, इस एक्स को अंदर मल्टीप्लाई किया हुआ है, तो इस एक्स को अंदर मल्टीप्लाई करो। हमने यहाँ से एक्स क्यूब को तो बाहर ले लिया, अब बचा कौन है आपका, एक्स बचा है ना, तो इस एक्स को अंदर मल्टीप्लाई करो तो ये क्या हो जाएगा आपका, फाइव एक्स कॉस एक्स हो जाएगा। और फिर ये एक्स यहाँ भी मल्टीप्लाई होगा तो ये थ्री एक्स आपका साइन एक्स हो जाएगा। और यहाँ पे कौन मल्टीप्लाई होगा, एक्स क्यूब तो हमारा बाहर जा, चला जा चुका है, ये यहाँ पे बाहर जा चुका है, तो यहाँ से फोर बचा ना, फोर को अंदर मल्टीप्लाई करो तो five into four twenty sine x हो जाएगा। और फाइव यहाँ minus as it is, plus minus minus four into three, तो ये ट्वेल्व कॉस एक्स हो जाएगा। तो ये हमने यहाँ पे जब कॉमन लिया है, यानी इसमें से इसमें मल्टीप्लाई किया, ये इस तरह से एक्स क्यूब बाहर आ गया। अब हम ये ब्रैकेट खोल लेते हैं बस, तो ये एक्स क्यूब हो गया, देन आपका five x cos x plus three x sine x, then plus twenty sine x minus का ट्वेल्व कॉस एक्स, यही आपका पीछे आंसर है। तो ये फाइनल आंसर जरूरी नहीं कि आप बुक जैसा ही सॉल्व करो, अब आप इसको मल्टीप्लाई करके कुछ साइन को कॉमन लेना है, कॉस को कॉमन लेना है, अपने मेथड से सॉल्व कर सकते हो। मेरे को तो NCERT का आंसर बनाना था, वो मैंने बना दिया। ओके, नाउ 23 देखते हैं। तो यहाँ पर भी वही इसी तरह का, तो ये आप यहाँ पे देखो, अब u किसको लोगे, लेट में अगर u लेती हूँ एक्स स्क्वायर प्लस वन को और v लेती हूँ मैं कॉस एक्स को, तो बताओ यहाँ पे दोनों में क्या रिलेशन है, तो यहाँ पे दोनों में मुझे तो मल्टीप्लाई का रिलेशन दिख रहा है, तो वही हम u इंटू वी का डेरिवेटिव यहाँ पे फाइंड करेंगे। अब जिसके माइंड में आ रहा है कि नहीं मैं तो कॉस एक्स को अंदर मल्टीप्लाई करके और सॉल्व करूंगा, तो वो आपका मेथड है, आप वैसे भी सॉल्व कर सकते हो। देखो ये बहुत ईजी है, जिसका जैसा माइंड करे, मेरे को u इंटू वी दिख रहा है तो मैं u इंटू वी करूँ, आप कह रहे हो कि नहीं मैं पहले इसको सॉल्व करूँ, मैं कॉस एक्स को एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करूँ, कॉस एक्स को वन से मल्टीप्लाई करूँ, उसके बाद में मैं डेरिवेटिव करूँ u प्लस वी करके, तो वो आपका मेथड है, आप वैसे भी सॉल्व कर सकते हो, क्योंकि बहुत ईजी है यहाँ पे प्लस को करना, मल्टीप्लाई को करना, सॉल्व। तो मैं अपने तरीके से करती हूँ, आप अपने तरीके से उस मेथड को भी ट्राई करके जरूर देखना। तो u इंटू वी का डेरिवेटिव क्या होता है, u as it is, v का डेरिवेटिव, देन यहाँ पे plus v as it is और u का डेरिवेटिव, कोई फर्क नहीं पड़ता किसको पहले किसको बाद में ले रही हो। तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, डी, यहाँ पे हम सबसे पहले क्या करते हैं, एक्स स्क्वायर प्लस वन को तो एज इट इज रख लेते हैं, और डी बाई डी एक्स किसका करते हैं हम यहाँ पे कॉस एक्स का, देन प्लस कॉस एक्स को हम यहाँ पे एज इट इज रख देते हैं और डी बाई डी एक्स हम यहाँ पे करते हैं एक्स स्क्वायर प्लस वन का। तो ये तो पहला तो बहुत सिंपल है, एक्स स्क्वायर प्लस वन तो एज इट इज हो गया, और d by d x of cos x हमें पता है, को देखते ही माइनस आ गया और कॉस का हो जाता है साइन। फिर आपका यहाँ पे cos x as it is हो गया और d by d x of x square plus one क्या होता है, तो वो हम साइड में सॉल्व करते हैं, एग्जाम में आपको यही डायरेक्ट आंसर लिखना है। तो d by d x of x square plus one के लिए क्या हो गया, देखो ये अलग अलग टर्म है, एक टर्म ये रही, एक टर्म ये रही, दो अलग फंक्शन है, तो इनके बीच में क्या रिलेशन है, तो u प्लस वी का रिलेशन है। तो u प्लस वी के रिलेशन में क्या होता है, d by d x x square के पास अलग चला जाएगा और d by d x one के पास अलग चला जाएगा। हम ऐसे इसको अंदर ब्रैकेट ओपन कर सकते हैं ना, यहाँ पे d by d x separate कर सकते हैं, तो कर दिया। अब d by d x x square क्या होगा, तो ये रहा फॉर्मूला, एक्स की पावर एन के लिए क्या होता है, एन इंटू एक्स की पावर एन माइनस वन होता है, तो ये पावर आ जाती है हमारी आगे और एक्स की पावर में टू माइनस वन होता है, और d by d x of constant क्या होता है, जीरो होता है, तो ये two x two minus one, तो ये वन हो गया, यानी कि आपका आंसर यहाँ से कितना आ गया, ओनली टू एक्स आ गया। तो मैं यहाँ पे ओनली क्या लिख दी हूँ, टू एक्स प्लस जीरो है ना, तो जीरो से तो कोई फर्क नहीं पड़ता, जीरो ऐड करके वही टर्म आती है, तो यहाँ पे आपका आंसर आ गया है ओनली टू एक्स। तो अब इसको सॉल्व करो, plus minus minus sine x और ये हो गया आपका एक्स स्क्वायर प्लस वन, और यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका टू एक्स कॉस एक्स हो जाएगा, ठीक है। यही आंसर है, आगे सॉल्व क्यों करें, फाइनल आंसर देख लें। वो हमारा जो बुक में जो आंसर दिया उसमें माइनस साइन एक्स को अंदर मल्टीप्लाई किया हुआ, तो ये हम कर देते हैं माइनस का, क्योंकि आप सोल्यूशन को नहीं मानते हो, आप यहाँ पे क्या मानते हो, नहीं बुक में जो आंसर है वो तो आपका आ ही नहीं रहा, इसका मतलब आपका आंसर रॉन्ग है। तो माइनस प्लस माइनस हो गया, एक्स स्क्वायर पहले लिख दिया, साइन एक्स बाद में लिख दिया, अगेन माइनस प्लस माइनस हो गया, साइन एक्स इंटू वन आपका यहाँ पे साइन एक्स हो गया और प्लस का टू एक्स कॉस एक्स हो गया, तो ये हो गया हमारा final answer. Now next twenty four, तो नाउ क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। तो अब यहाँ से क्वेश्चन थोड़े से आपके लेंदी हो जाएंगे, टर्म बढ़ गई ना तो थोड़े से सोल्यूशन में लेंदी हो जाएंगे। तो वही अगर मैं यहाँ पर a x square plus sine x को अगर मैं यहाँ पे you let करती हूँ और p plus q cos x को मैं we let करती हूँ, तो दोनों के बीच में यहाँ क्या रिलेशन है, तो मल्टीप्लाई करें, दोनों ब्रैकेट के बीच में कुछ नहीं, तो यहाँ पे क्या इसका मतलब क्या है, दोनों एक दूसरे से मल्टीप्लाई हो रहे हैं। तो हमें वही फॉर्मूला लगाना है, u इंटू we का डेरिवेटिव वाला, u इंटू we का डेरिवेटिव, u ऐसे ही v का डेरिवेटिव, देन प्लस v ऐसे ही u का डेरिवेटिव। तो यहाँ पे कैसे का भी पहले कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये हमने यहाँ पे लिखा, मैं पहले a x square plus sine x को यहाँ पे एज इट इज रख लेती हूँ और डी बाई डी एक्स में किसका कर देती हूँ, p plus q cos x का, देन प्लस फिर आपका यहाँ पे p plus q cos x तो आपका एज इट इज रहेगा और d by d x आपका यहाँ पे किसका होगा, a x square plus sine x का होगा, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे क्या करें, बार बार सबको लिख दे अच्छा इसका अलग डेरिवेटिव फाइंड कर लेते हैं, इसका अलग, यानी ये केस ये आपका u था ना तो ये u का डेरिवेटिव है और ये v था ना तो ये v का डेरिवेटिव, मतलब v डेरिवेटिव u डेरिवेटिव, ये हम यहाँ पे फाइंड करें। तो p plus q cos x हमारा v है ना, तो यहाँ पे हम लिखते हैं v का डेरिवेटिव, तो v का डेरिवेटिव यानी अब क्या हो जाएगा, p plus d by d x of p plus q cos x का डेरिवेटिव। तो अब यहाँ पे देखो ये कौन सा रिलेशन है, यहाँ पे d बाई डी एक्स के जहाँ बाहर है तो अंदर दो फंक्शन है, एक आपका u ले लिया और एक आपका v, तो u प्लस है ना बीच में, तो u प्लस v में आपका क्या होता है, d बाई डी एक्स दोनों के पास चला जाता है, d by d x of p के पास चला गया। तो यहाँ पे cos x इंटू यहाँ पे कांस्टेंट है, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, कांस्टेंट को आगे ले लेते हैं और d by d x of cos x कर लेते हैं according to our identity number fifteen, fifteen number की जो आइडेंटिटी है उसके अकॉर्डिंग कांस्टेंट के साथ में अगर कोई वेरिएबल है तो कांस्टेंट को आगे ले लो और वेरिएबल का डेरिवेटिव फाइंड कर लो। तो d by d x of p क्या हो जाएगा, p तो कांस्टेंट है, कांस्टेंट का डेरिवेटिव होता है जीरो, देन प्लस आपका यहाँ पे रहा और q as it is, d by d x को को दिखते ही माइनस का साइन आ गया, कॉस का क्या हो जाता है यहाँ पे साइन एक्स हो जाता है। तो जीरो में कुछ भी ऐड करो वही आता है, तो वही रहेगा। हम प्लस माइनस माइनस का क्यू साइन एक्स हो जाएगा। तो हमने सीधा यहाँ पे लिख लिया, इतनी सारी दो तीन स्टेप पूरी नहीं लिखनी पड़ती। नाउ नेक्स्ट आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, यू का डेरिवेटिव। तो यू का डेरिवेटिव क्या होता है, d by d x of a x square plus sine x का डेरिवेटिव। तो ये जो ब्लू कलर में मैं लिख रही हूँ ना, ये आपको नहीं लिखना है, ये सिर्फ समझने के लिए। तो यहाँ पर भी आपको ये क्या हो रहा है, ये अब डी बाई डी एक्स इसके साथ में, तो ये कौन सा बीच में साइन है, प्लस है ना, तो ये you plus आपका क्या हो गया यहाँ पे वी हो गया। तो u प्लस वी में हम क्या करते हैं, डी बाई डी एक्स अंदर लिख कर आते हैं अगेन, तो ए कांस्टेंट है बाहर हो जाएगा और यहाँ पे डी बाई डी एक्स हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर का। फिर यहाँ पे तो एक ही है, तो d by d x of क्या हो जाएगा यहाँ पर हो जाएगा साइन एक्स हो जाएगा। फिर इक्वल टू ए आपका एज इट इज रहा, d by d x of x square क्या होता है, एक्स पावर एन वाला फॉर्मूला, पावर आगे जाती है और ऊपर एक पावर यहाँ पे कम हो जाती है, तो टू है तो टू माइनस वन हो जाएगा। फिर d by d x of sine x, तो साइन एक्स का डेरिवेटिव हो जाएगा कॉस एक्स। तो इसको सॉल्व करो तो ये आपका क्या आएगा, टू ए और एक्स आ जाएगा, टू ए एक्स आ जाएगा, टू एक्स ही आएगा, टू माइनस वन तो वन हो जाता है, और ये आपका यहाँ पे क्या हो गया, प्लस का कॉस एक्स हो गया। ठीक है, आप कुछ नहीं करना, ये सारी दोनों जो हमने डेरिवेटिव फाइंड किए हैं, कौन कौन सा, एक तो वी डैश वी डैश हमारा ये आया है और यू डैश यू डैश हमारा यहाँ पे ये आया है, दोनों यहाँ पे पुट कर लो, इसकी जगह और इसकी जगह, और फिर हमें इसको फाइनली सॉल्व कर देना है। तो ये आपका यहाँ पे हो गया a x square plus sine x, और ये होगा आपका d by d x of p plus q cos x कितना आ रहा है, तो माइनस का क्यू साइन एक्स आ रहा है। देन फिर आपका प्लस, फिर p plus q cos x तो आपका एज इट इज है, p plus q cos x आपका एज इट इज है, d by d x of a x square plus sine x कितना आ रहा है, तो ये आ रहा है आपका two a x plus cos x आ रहा है। अब यहाँ तक नहीं छोड़ना, इसको आगे हमें सॉल्व करना है। तो आगे सॉल्व करने का आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, अगर बुक के अकॉर्डिंग आंसर देखते हैं तो बुक के अकॉर्डिंग आंसर में हमारा यही आंसर है, बस क्या क्या हुआ, इसको आगे लिया हुआ है, तो हम इसको आगे लिख लेते हैं, माइनस का क्यू साइन एक्स हमने आगे लिख दिया और a x square plus sine x यहाँ पे लिख दिया, और यहाँ पे भी आपका बुक के अकॉर्डिंग अगर आंसर देखो तो यही राइट है, p plus q cos x. अब चाहो तो आगे मल्टीप्लाई करो, नहीं तो यहीं तक आंसर छोड़ दो, आपकी मर्जी। ठीक है, तो ये हमारा हो गया सॉल्व। नाउ 25 देखते हैं। तो देखो यहाँ पे ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन क्या दिख रहा है आपको, ये अगर मैं u ले लेती हूँ, ये अगर मैं यहाँ पे v ले लेती हूँ, तो बीच में क्या रिलेशन है, यहाँ पे मल्टीप्लाई का। तो वही मल्टीप्लाई वाला रिलेशन u into we का डेरिवेटिव u v का डेरिवेटिव करना है तो यहाँ पर भी हम इसको ऐसे ही लिख लेते हैं। तो u यानी कि x प्लस कॉस एक्स को हम पहले एज इट इज रख लेते हैं, किसी को भी पहले किसी को बाद में कर सकते हो। तो d बाई डी एक्स यहाँ पे किसका हो जाएगा, x माइनस टेन एक्स का। फिर आप यहाँ पे x माइनस टेन एक्स का डेरिवेटिव हो चुका है, इसका टर्न हो चुका है, तो अब हम यहाँ पे x माइनस टेन एक्स को एज इट इज रखेंगे और d बाई डी एक्स यहाँ पे हम किसका करेंगे, x प्लस कॉस एक्स का। तो अब हम यहाँ पे इसको और इसको अलग सॉल्व कर देते हैं, ठीक है, आप डायरेक्ट लिख सकते हो। तो ये आपका यहाँ पे v का डेरिवेटिव है और ये आपका यहाँ पे u का डेरिवेटिव है। तो वही हम इसको क्या करते हैं, ब्लू पेन से करते हैं ताकि आपको समझ में आए कि ये ब्लू पेन वाले स्टेप्स आपको नहीं लिखने, चाहो तो लिख सकते हो, अदरवाइज अपनी स्टेप जबरदस्ती नहीं बढ़ाना है, आप इसको सीधा भी कर सकते हो। तो ये v का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, d by d x of x minus tan x. तो d बाई डी एक्स जिसके आगे लग रहा है उनमें दो फंक्शन के बीच में क्या रिलेशन है, माइनस का, u माइनस we है यहाँ पे, तो इससे क्या हो जाएगा, d by d x x के साथ आ जाएगा और d बाई डी एक्स हमारे किसके पास आ जाएगा, टेन एक्स के पास में आ जाएगा। तो ये अगर d by d x of x क्या होता है तो हमें पता है वन होता है, और d by d x of tan x क्या होता है, फिर से हमारी फॉर्मूला के लिस्ट में जाते हैं अगर आपको नहीं याद है तो d by d x of tan x होता है आपका यहाँ पे सेक्स स्क्वायर एक्स होता है। तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, सेक्स स्क्वायर एक्स लिख देंगे। तो हम लिख दें यहाँ पे सेक स्क्वायर एक्स हो गया, तो हो गया हमारा ये, यानी we dash हमारा कितना आ रहा है यहाँ से one minus sec square x आ रहा है। अब हम यहाँ पे you dash calculate करते हैं, you dash आपका क्या है, d by d x of x plus cos x. तो यहाँ पे क्या रिलेशन है आपका, u प्लस वी का, तो u प्लस दोनों दोनों फंक्शन के बीच में प्लस का रिलेशन है, तो d by d x of u के साथ अलग कर देते हैं, then plus d by d x of हम यहाँ पे कॉस एक्स के साथ अलग कर देते हैं। तो final answer d by d x of x क्या होता है आपका वन होता है, तो वन कर दिया। और को जैसे ही दिखा आपका यहाँ पे क्या आ गया, माइनस का साइन आ गया, ये तो प्लस था तो प्लस ही रहा, डी बाई डी कॉस का ये माइनस आ गया, कॉस का क्या हो जाता है यहाँ पे साइन हो जाता है। तो यहाँ पे प्लस माइनस माइनस, तो ये वन माइनस साइन एक्स हो गया, यानी कि you dash आपका यहाँ पे कितना आ रहा है, वन माइनस साइन एक्स आ रहा है। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, ओनली हमें हमें वैल्यू पुट करना है और सॉल्व कर देना है। तो एक्स प्लस कॉस एक्स और यहाँ पे एक्स माइनस टेन एक्स क्या हो गया, one minus sec square x हो गया, फिर plus x minus tan x, x plus cos x का डेरिवेटिव क्या हो गया, वन माइनस साइन एक्स हो गया, ठीक है। अब अब आपके ऊपर डिपेंड है आपको उसको कैसे सॉल्व करना है। तो मुझे तो यहाँ पे एक आइडेंटिटी दिख, क्योंकि मेरे को सारी आइडेंटिटी याद है तो मुझे पता चल गया one minus sec square theta यहाँ पे क्या होता है, तो आपको याद होना चाहिए कि हमें पता है कि one plus टेन स्क्वायर थीटा हमारे पास होता है सेक स्क्वायर थीटा, बट यहाँ पे तो वन माइनस है तो मैं वन प्लस के सेक को इधर लेके आती हूँ तो ये माइनस का सेक स्क्वायर थीटा हो जाएगा, प्लस का टेन इधर आके माइनस का टेन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। यानी मुझे सिर्फ यहाँ पे आप चाहो तो उसको मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर सकते हो, नहीं तो आप एज इट इज भी उसको यहाँ पे रख सकते हो, जैसे आपका सोल्यूशन है वैसे आप उसको कर सकते हो। तो क्योंकि यहाँ पे मुझे एक आइडेंटिटी दिख रही है तो मैं यहाँ पे पुट कर लेती हूँ। तो x प्लस कॉस एक्स हो गया और one minus x square x की जगह माइनस का टेन स्क्वायर एक्स हो गया, प्लस आपका ये तो एज इट इज रहा, x माइनस टेन एक्स रह गया और ये वन माइनस साइन एक्स रह गया। तो NCERT के अकॉर्डिंग जो आंसर है उसके अकॉर्डिंग मैं आंसर आपको यहाँ पे लिख के बता दी। तो इसको पहले लिख लें, माइनस का tan square x, x plus cos x, फिर plus x minus tan x और ये हो गया आपका वन माइनस साइन एक्स हो गया। तो ये हो गया हमारा बुक के अकॉर्डिंग आंसर। आगे समझ में? अगर आपको ये सब पीडीएफ फॉर्म में चाहिए तो आप मेरी ऐप डाउनलोड करो, वहां आपको सारे क्वेश्चन पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26। तो अब तो मुझे लगता है आपको वीडियो देखने की भी जरूरत नहीं है, अब तो आप कहोगे कि मैम अब आप रुक जाओ, हम खुद सॉल्व कर लेंगे ये क्वेश्चन, क्योंकि हमने आपसे पूरा चैप्टर पढ़ा है, अब हमारे कंसेप्ट इतने क्लियर हो गए कि अब ये क्वेश्चन तो हम अकेले सॉल्व कर सकते हैं। तो जिसके भी माइंड में अगर ये बात आ रही है, वीडियो को यहीं पे पॉज कर दो और अपना सोल्यूशन फाइंड करो, और आपको वीडियो को आगे करके अपना फाइनल आंसर देखना है, पूरा आंसर यहाँ पे नहीं देखना है। तो जो जिन जो कह रहे हैं कि मैम ये तो you upon we है, तो बिल्कुल उनका जो मुझे बता रहे हैं वो बिल्कुल सही है। यहाँ पे जो हमारा u है, इसको हम u हमारा यहाँ पे हम किसको लेट के न्यूमरेटर को हम u लेते हैं, तो u आपका four x plus five sine x हो गया, और डिनोमिनेटर को अगर हम v लेते हैं तो ये three x plus seven cos x हो गया। तो इन दोनों में u और v में क्या रिलेशन है, ये ऊपर वाला u हो गया, नीचे वाला v हो गया, तो ये u अपॉन v हो गया। तो u अपॉन v का डेरिवेटिव अगर मैं फाइंड करना है तो वही v स्क्वायर होता है, फिर v as it is u का derivative, then minus then u as it is और v का डेरिवेटिव, यही हमारा तरीका होता है ना, तो बस वही हमें लिखना है। तो ये आपका यहाँ पे हो गया डिनो, जब भी u अपॉन we होता है ना लिखना बहुत पड़ता है, डिनोमिनेटर को तो बार बार ऐसे ऐसे ही साथ का साथ लिखना पड़ता है। तो ये स्क्वायर हो गया। अब ये यहाँ पे एज इट इज रहेगा, three x plus seven cos x तो यहाँ पे एज इट इज रहेगा, और डी बाई डी एक्स इसका होगा न्यूमरेटर का four x plus five sine x का, देन माइनस फिर आपका four x plus five sine x यहाँ पे एज इट इज रहेगा, और डी बाई डी एक्स आपका यहाँ पे किसका होगा, डी बाई डी एक्स आपका यहाँ पे होगा three x plus seven cos x का होगा। तो ये इसका यानी कि ये जो हमारा u डैश है इसका मैं अलग फाइंड कर लेते हैं और v डैश है इसका मैं अलग फाइंड करती हूँ। अब आपको तो आता है ना, तो आप तो जल्दी कर लोगे, लेकिन मुझे तो समझाना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले क्या करते हैं, u डैश का डेरिवेटिव, तो u डैश जो नहीं लिखना है एग्जाम में वो हम करेंगे ब्लू पेन से।
तो you dash यानी कि d by d x of four x plus five sine x. तो देखो यहाँ पे क्या रिलेशन, जिसके आगे भी डी बाई डी एक्स लेगा वो देख लो उसका रिलेशन चलेगा। तो ये u है, ये v है, तो ये u प्लस we हो गया, या फिर m प्लस एन लो। आप कहोगे मैम ऊपर तो u v ये लिया, वापस इनको u v ले लिया, तो इनको m प्लस एन ले लो। तो यहाँ पे बीच में किसका रिलेशन है, प्लस का रिलेशन है ना, तो ये प्लस का रिलेशन है, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, डी बाई डी एक्स दोनों को अलग अलग कर देते हैं। तो देखो फोर कांस्टेंट है, तो अब तो आपको समझ में आ गया, इसलिए मैं डायरेक्ट करी हूँ। फोर को आगे ले लिया और d by d x of मैंने एक्स कर दिया। फिर यहाँ पे फाइव कांस्टेंट है, फाइव को आगे ले लिया, d by d x of मैंने यहाँ पे साइन एक्स कर दिया। तो अब तो सीधा ये four d by d x, d by d x of x क्या होता है, वन होता है, पता है ना, यहाँ पावर वन होता है तो वन होता है, तो सीधा हमने लिख दिया। फिर five d by d x of sine x क्या होता है, तो ये आपका होता है कॉस एक्स, यानी कि four into one four plus five cos x आ गया। देन आप वी डैश फाइंड करोगे, वी डैश आपका यहाँ पे क्या है, तो d by d x of three x plus seven cos x हो गया। तो वही हमारा यहाँ पे भी u प्लस वी, चलो हमने सभी जगह u प्लस वी लिया ना, तो u और v लेते हैं, फिर और कंफ्यूज हो जाओगे। तो ये भी u प्लस वी है, तो यहाँ पे क्या होगा, d बाई डी एक्स अंदर आएगा, थ्री कांस्टेंट है, थ्री गया बाहर, d by d x of x हो जाएगा। देन प्लस यहाँ पे सेवन कांस्टेंट है, सेवन गया बाहर, d by d x of यहाँ पे क्या हो जाएगा, कॉस एक्स हो जाएगा। फिर three into d by d x of x क्या हो जाता है, यहाँ पे वन हो जाता है। फिर seven d by d x of cos x क्या होता है, तो कॉ दिखते ही माइनस आ जाएगा और कॉस का क्या हो जाता है, साइन एक्स हो जाता है। तो three into one three plus minus minus, तो ये हो गया सेवन साइन एक्स हो गया। तो ये हमने दोनों के, यानी कि यू डैश हमारा आ रहा है four plus five cos x और वी डैश हमारा आ रहा है three minus seven sine x आ रहा है। ठीक है, अब क्या करें, सीधा पुट कर लें, क्योंकि हमें तो आंसर पता है, हमें तो ना डिटेल में जाने की जिसको जरूरत नहीं है वो वीडियो आगे करके और यहाँ से देख लो। तो three x plus seven cos x हो गया, d by d x of this term क्या हो गई आपके यहाँ पे, यानी यू डैश आपका क्या आ रहा है, तो वो आ रहा है आपका यहाँ पे four plus five cos, four plus five cos x आ रहा है। ठीक है, देन माइनस अब आपका four x plus five sine x तो यहाँ पर एज इट इज है, और three x plus seven cos x का कितना आ रहा है, तो ये आ रहा है आपका यहाँ पे three minus seven sine x आ रहा है। तो ये डिवाइडेड बाय आपका यहाँ पे क्या हो गया, three x plus seven cos x का स्क्वायर हो गया। अब आगे आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, तो सॉल्व इसको हम करेंगे क्योंकि एवरी स्टेप में हमें इनको सॉल्व करना पड़ेगा, फाइनल आंसर ला कर देना है। ठीक है, अब दो ब्रैकेट यहाँ दिख रहे हैं, दो ब्रैकेट यहाँ दिख रहे हैं, तो चार स्टेप यहाँ से आएगी, चार स्टेप यहाँ से आएगी, और फिर हम उसको यहाँ पे पूरा जो कैंसिल होगा वो कैंसिल करेंगे। इसी तरीके से हम इसको सॉल्व करेंगे। तो पहले इसको ओपन करते ब्रैकेट को, थ्री एक्स इंटू फोर क्या हो जाएगा, तो ये आपका यहाँ पे हो जाएगा ट्वेल्व एक्स, प्लस है तो कुछ साइन नहीं देखना, प्लस है तो सीधा लिखते रहो। Three x into five cos x, तो ये हो गया फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन, फिर एक्स, और फिर ये आपका यहाँ पे हो गया कॉस एक्स। फिर seven cos x into four, तो ये आपका ट्वेंटी, ट्वेंटी एट कॉस एक्स हो जाएगा। फिर प्लस सेवन इंटू फाइव, तो ये हो गया thirty five cos x into cos x, तो कॉस स्क्वायर एक्स हो गया।
अब आप यहाँ पे देखो, मैं एक, एक स्टेप को और यहाँ पे कम कर रही हूँ, मैं उसको पेंसिल से लिख रही हूँ, आप देखना यहाँ पे माइनस लगा हुआ है, ठीक है, ये आ, मैं यहाँ लिख देती हूँ, नहीं तो ये माइनस लगा हुआ है, ये माइनस है। फिर फोर एक्स इंटू थ्री, तो ये एक फोर इंटू थ्री, तो ये हो गया आपका यहाँ पे ट्वेल्व एक्स हो गया। फोर इंटू थ्री, पहले हम माइनस तो बाहर ही है ना, इनको सॉल्व कर रहे हैं ओनली, तो ये प्लस है तो plus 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 four into three twelve x, plus minus तो ये हो गया माइनस सेवन इंटू फोर, तो ये आपका यहाँ पे हो गया ट्वेंटी एट हो गया, सेवन सात चौक अट्ठाईस होता है, फिर एक्स साइन एक्स हो गया, देन प्लस का फाइव एक्स होगा तो फाइव प्लस प्लस तो ये हो गया प्लस, ठीक है, फाइव इंटू थ्री तो फिफ्टीन साइन एक्स हो गया, तो ये हो गया फिफ्टीन साइन एक्स हो गया, देन प्लस माइनस माइनस तो ये हो गया माइनस सेवन इंटू फाइव तो सात पंजा पैंतीस, तो थर्टी फाइव हो गया sine x into x sine x, तो ये हो गया साइन स्क्वायर एक्स हो गया। अब मैं यहाँ पे क्या करती हूँ, एक स्टेप मैंने इसलिए कम की, अब ये बाहर माइनस है ना, ये सबके साइन क्या कर देगा, चेंज कर देगा, तो मैं डायरेक्ट लिख रही हूँ माइनस प्लस, तो ये हो गया माइनस का ट्वेल्व एक्स हो गया, फिर माइनस माइनस तो ये हो गया प्लस का twenty eight x sine x हो गया, देन माइनस प्लस माइनस का फिफ्टीन साइन एक्स हो गया, माइनस माइनस तो ये हो गया प्लस का thirty five sine square x हो गया। अब मेरी एक स्टेप कम हो गई ना, नहीं तो मुझे बार बार सारा कुछ ये सारा लिखना पड़ता है, ये लिखना पड़ता है, फिर यहाँ पे एक और स्टेप आती है, तो मैंने इसीलिए ऊपर आपको सॉल्व करके बता दिया। सेवन कॉस एक्स का स्क्वायर। अब देखो यहाँ पे क्या कैंसिल हो रहा है, तो देखो यहाँ पे आपका ट्वेल्व एक्स प्लस का है, ट्वेल्व एक्स माइनस का, ये कैंसिल हो गया। अब तो कुछ भी नहीं कैंसिल हो रहा ना, ये फिफ्टीन एक्स कॉस एक्स है, तो एक्स कॉस एक्स तो मेरा यहाँ पे है ही नहीं कोई भी, तो कुछ भी कॉमन यहाँ पे कैंसिल नहीं हो रहा। ट्वेंटी एट ये आपका यहाँ पर कॉस एक्स है, ठीक है, यहाँ पे साइन एक्स नहीं, यहाँ पे तो कुछ भी ओनली आपका ये देखो यहाँ पे thirty five cos square x है, यहाँ thirty five sine square x है, तो अगर मैं थर्टी फाइव कॉमन ले लेती हूँ तो मुझे पता है हमारे पास आइडेंटिटी है कि sine square x plus cos square x क्या होता है, वन हो जाता है, तो मैं ये कर सकती हूँ। तो जो बच गए वो तो मैं यहाँ पे एज इट इज लिख लेती हूँ, या फिर हम क्या करते हैं, पहले ये जो थर्टी फाइव वाली स्टेप है ना ये लिख देते हैं, ये और ये, इसमें से थर्टी फाइव हम कॉमन ले लेते हैं। थर्टी फाइव कॉमन ले लिया तो अंदर क्या बचा, यहाँ से बचा साइन स्क्वायर एक्स बचा और यहाँ से प्लस का कॉस स्क्वायर एक्स बचा, फिर प्लस का जो बच गए वो वापस लिख दो फिफ्टीन एक्स कॉस एक्स बच गया, देन आपका यहाँ पे ट्वेंटी एट कॉस एक्स बच गया ना, यहाँ पे ये बचा, और ट्वेंटी एट एक्स आपका यहाँ पे साइन एक्स बच गया। ये चार टर्म हमारी बची वो हम लिख लेते हैं, cos x plus twenty eight x sine x minus fifteen sine x और डिवाइडेड में आपका सेम वही टर्म चल रही है। बस अब हम यहाँ पे लिखने जा रहे हैं इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी इक्वल में वन। तो बस कौन बचा फिर यहाँ से वन इंटू थर्टी फाइव क्या बचा, तो थर्टी फाइव ही बचा, तो ये thirty five plus fifteen x Cos x plus twenty eight cos x plus twenty eight x sine x और माइनस का फिफ्टीन साइन एक्स बच गया। और डिनोमिनेटर में आपका यहाँ पे three x plus seven cos x का स्क्वायर बच गया और यही हमारा यहाँ पे फाइनल आंसर है। ओके, तो ये हमारा हो गया यहाँ पे final answer. Now next question करते हैं, क्वेश्चन नंबर 27। तो question number 27, d by d x of x square cos pi by four divide by sine x. तो एक चीज आपको याद आ रही है, कॉस पाई बाय फोर क्या होता है? कॉस पाई बाय फोर क्या होता है? कॉस पाई बाय फोर होता है cos 45 degree. Cos 45 degree होता है और कॉस 45 डिग्री की वैल्यू तो हमें पता है वन बाय रूट टू होती है। तो that means ये आपका यहाँ पे क्या है, ये कांस्टेंट है। तो कांस्टेंट को तो हमें पता है ना, हम आगे कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कॉस पाई बाय फोर को आगे कर देती हूँ। अगर आपको यहाँ पे यही ये वाली स्टेप माइंड में नहीं आई है और आप वही you upon we तरीके से सॉल्व करो तब भी आपका आंसर राइट ही आएगा। अगर कांस्टेंट है तो कांस्टेंट का डेरिवेटिव तो क्या होगा, जीरो हो जाएगा अगर आप साथ में लेके भी चलोगे। लेकिन दो you into we लेके करने से तो अच्छा है कि हम इसको आगे ले ले तो हमारी स्टेप जो सॉल्यूशन की वो कम हो जाती है। तो आपको बिल्कुल दिमाग खुला रख के सोचना है यहाँ पे क्या क्या चीज़ हो सकती है। कोई भी एक भी स्टेप लिखने से पहले आपको सोच के लिखना है यहाँ पे क्वेश्चन किस फॉर्म में जाने वाला है। तो कांस्टेंट को मैंने आगे ले लिया तो d by d x of अब यहाँ से कौन बच गया, एक्स स्क्वायर बाय आपका बच गया यहाँ पे साइन एक्स बच गया। तो लेट की अगर ये यहाँ पे एक्स स्क्वायर जो है वो मेरा यू है और साइन एक्स जो है वो मेरा यहाँ पर v है, तो u upon v, यहाँ पे एक्स स्क्वायर जो है u रख दो, साइन एक्स का v रख दो, तो ये u upon v का डेरिवेटिव आ रहा है। U upon v का डेरिवेटिव हमें पता ही है, v square v u dash minus आपका u v dash होता है। तो बस आप वैल्यू पुट कर लो, कॉस पाई बाय फोर की जगह चाहो तो वन बाय रूट टू भी यहाँ पे अभी रख सकते हो, फाइनल में रखना तो भी रख सकते हो, एज इट इज रख सकते हो। तो ये आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, डिनोमिनेटर का स्क्वायर, तो साइन स्क्वायर एक्स का हो या साइन एक्स का होल स्क्वायर करो, एक ही बात होती है। अब आपका साइन एक्स तो यहाँ पे एज इट इज रहेगा, d by d x of आपका हो जाएगा एक्स स्क्वायर, देन माइनस अब x square as it is रहेगा और d by d x of आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, साइन एक्स हो जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद क्या हो जाएगा, वन बाय रूट टू तो हमारा एज इट इज है। अब root two sine square x भी कर सकते हो यहाँ पे। फिर साइन एक्स तो आपका एज इट इज हो गया, d by d x of x square, तो अब तो आप बता दोगे यस मैम टू को आगे ले लो और एक्स की पावर में से एक पावर कम कर दो, वेरी गुड, बिल्कुल सही आंसर। देन ये आपका एक्स स्क्वायर हो गया, d by d x of sine x क्या होता है, तो ये आपका यहाँ पे होता है कॉस एक्स हो गया और डिनोमिनेटर आपका यहाँ पे as it is sine square x हो गया। बस अब इसको सॉल्व कर ले तो ये हो गया। अब इसको हम यहाँ पे वन बाय रूट टू हो गया, देन यहाँ पे टू, तो ये टू मैं आगे लिख लेती हूँ, फिर ये साइन एक्स लिख लिया, एक्स की पावर टू माइनस वन तो ये एक्स आ रहा है तो ये टू एक्स को भी मैंने आगे लिख दिया और माइनस का एक्स स्क्वायर आपका यहाँ पे कॉस एक्स हो गया और divided by sine square x हो गया। अब देखो न्यूमरेटर में से एक्स कॉमन आ रहा है ना, तो एक्स हम कॉमन लेते हैं, नहीं तो यहाँ तक आपने सॉल्व किया ना, ये भी आपका राइट है। तो सिर्फ एक्स यहाँ भी है, यहाँ टू टाइम है, तो ये एक्स बाय आपका रूट टू हो गया, तो यहाँ से टू बच गया, साइन एक्स बच गया, यहाँ पे एक्स टू टाइम था तो एक वाला बच गया, एक आपका यहाँ पे रह गया और divided by sine square x हो गया। ठीक है, अब आगे तो कुछ सॉल्व होगा नहीं, तो बुक में तो आपका ये वाला आंसर दे रहा है, लेकिन अगर कॉस पाई बाय फोर आता है ना तो फिर नीचे रूट टू नहीं आएगा। तो मुझे थोड़ा सा आंसर में यहाँ पे क्या लग रहा है, गड़बड़ लग रही है। ठीक है, तो ये आपका आंसर है यहाँ पे, और मैंने जो कैलकुलेट किया ना यहाँ पे आंसर नहीं तो आप बाद में बोलोगे कि मैम आपने तो यहाँ पे रॉन्ग आंसर लिख रखा है। ठीक है, हो गया। नाउ नेक्स्ट ट्वेंटी एट देखते हैं। नाउ ट्वेंटी एट, तो twenty eight is d by d x of x upon one plus tan x. तो ये तो हमारा सिंपल है, लेट एक्स इक्वल टू हम यू ले लेते हैं और वन प्लस टेन एक्स को हम यहाँ पे क्या ले लेते हैं, वी ले लेते हैं। तो एक्स की जगह मैं यू रख दूँ और वन प्लस टेन एक्स की जगह मैं वी रख दूँ तो ये मेरा क्या बन रहा है, यू अपॉन वी का डेरिवेटिव बन रहा है। तो यू अपॉन वी का डेरिवेटिव हमें आता है v square v u dash minus u v dash होता है, यही हमारा होता है। तो बस अब हम यहाँ पे इसमें वैल्यू पुट कर लेते हैं। तो डिनोमिनेटर क्या क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। तो डिनोमिनेटर यानी कि वन प्लस टेन एक्स का होल स्क्वायर हो गया। फिर वन प्लस टेन एक्स तो यहाँ पर एज इट इज रहेगा और डी बाई डी एक्स किसका हो जाएगा, एक्स का। Then minus x as it is रहेगा और डी बाई डी एक्स किसका हो जाएगा, वन प्लस टेन एक्स का हो जाएगा। ठीक है, तो अब क्या करें, वन प्लस टेन एक्स को तो एज इट इज गया, d by d x of x क्या होता है, तो हमें पता है वन होता है। फिर माइनस एक्स, तो d by d x of one plus tan x कितना होता है, तो साइड में हम सॉल्व करके देख लेते हैं ताकि हमारे स्टेप्स ना बढ़े और आपको भी डायरेक्ट आंसर लिखना है। तो d by d x of one plus tan x क्या होता है, तो आपको यहाँ पे कौन सी फॉर्म लग रही है, you plus we की फॉर्म लग रही है। तो you plus we की फॉर्म में क्या होता है, डी बाई डी एक्स इसके पास भी आ जाएगा, इसके पास भी आ जाएगा। तो डी बाई डी एक्स आपका यहाँ पे वन के पास भी आ गया और डी बाई डी एक्स आपका यहाँ पे टेन एक्स के पास भी आ गया। ठीक है, ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे आपके जॉइंट फैमिली रहती है, कोई मेहमान गेट पे आया तो वो आ, आपके चाचा के घर भी जाएगा, ताऊ जी के घर भी जाएगा, वैसे इस तरह से हो गया। तो d by d x of constant क्या होता है, कांस्टेंट का डेरिवेटिव होता है जीरो, और d by d x of tan x क्या होता है, तो याद करो d by d x of tan x होता है हमारा सेक्स स्क्वायर एक्स होता है। तो यानी कि zero plus sec square x आपका यहाँ पे क्या आ गया, सेक्स स्क्वायर एक्स आ गया। तो हम डायरेक्ट लिख लें कि मैं यहाँ पे साइड में समझा चुकी हूँ। तो ये हो गया और ये हो गया वन प्लस टेन एक्स का होल स्क्वायर हो गया। अब क्या करना है, बस यहाँ पे इसको यहाँ पे इसको लिख लें, मल्टीप्लाई कर लें, एक्स के ब्रैकेट खोल दें, वन को यहाँ मल्टीप्लाई कर दें और आ गया हमारा आंसर। तो ये हो गया वन प्लस टेन एक्स हो गया, minus x sec square x हो गया, और पीछे जो हमारा बुक में आंसर है उसके अकॉर्डिंग बस यही हमारा आंसर है। ठीक है, तो जो भी आप डेरिवेटिव फाइंड करते हो उसके बाद में एक दो स्टेप में जो भी आंसर आप खुद बनाओगे वो आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। जरूरी नहीं कि एग्जाम में आपको बुक के अकॉर्डिंग आंसर लिखना है, आप अपने अकॉर्डिंग भी आंसर लिख सकते हो। Now twenty nine then last thirty.
तो 29 तो यहाँ पे d by d x of x plus sec x और x minus tan x का लेना है। तो मैं अगर यहाँ पे लेट करती हूँ कि मेरा जो x plus sec x है वो मेरा यहाँ पे u है and x minus tan x वो मेरा यहाँ पे v है। तो मैं x plus sec x की अगर u रखती हूँ, x minus tan x की अगर v रखती हूँ, तो बीच में क्या रिलेशन आ रहा है मेरे पास, मल्टीप्लाई का रिलेशन आ रहा है। यानी कि मुझे u इंटू we का डेरिवेटिव फाइंड करना है जो होता है u v का डेरिवेटिव then plus v फिर u का डेरिवेटिव। ठीक है, u मैंने आपको कहा था ना एडिशन में कोई फर्क नहीं पड़ता, किसी का भी पहले कर लो। तो वही हम करें, x plus sec x को मैंने एज इट इज रख दिया और d by d x of क्या कर दिया मैंने यहाँ पे x minus tan x कर दिया। फिर यहाँ पे प्लस का sign, then x minus tan x आपका एज इट इज रहेगा और d by d x आपका यहाँ पे किसका हो जाएगा, x plus sec x का हो जाएगा। अब चाहो तो मैं इनका अलग अलग करके बता दूं या सिंपल इसी के अंदर करके बता दूं, तो यहीं पे साथ में करके बता देती हूँ। X plus sec x आपका एज इट इज रहेगा। अब यहाँ पे d by D x वाली टर्म है ना, सिर्फ आपको v डैश यहाँ पे देखना है। ये क्या है आपका यहाँ पे v डैश है, v का डेरिवेटिव, और ये आपका यहाँ पे क्या है तो ये u का डेरिवेटिव है। तो सिर्फ यहाँ पे देखो d by D x जिसके आगे ना उस ब्रैकेट में क्या रिलेशन है, तो u माइनस we का रिलेशन, और यहाँ पे क्या है u प्लस we का रिलेशन है। तो वही जो भी यहाँ पे स्टोरी बनाई भाई हमको चाचा के घर भी जाना पड़ेगा और ताऊ के घर भी जाना पड़ेगा, बस वही रिलेशन है। तो d by D x आपका x के साथ भी आ जाएगा, d by d x of x हो जाएगा, then minus d by d x of आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा tan x हो जाएगा, देन प्लस फिर आपका x माइनस टेन एक्स यहाँ पे एज इट इज रहेगा। अब यहाँ पे भी d by d x of आपका x भी हो जाएगा और यहाँ पे d by d x of आपका यहाँ पे sec x भी हो जाएगा। ठीक है, सेम यहाँ पे भी ऐसे ही रहा। अब यहाँ पे क्या होगा, अब इनके डेरिवेटिव फाइंड कर लेते हैं। X plus sec x हो गया, d by d x of x क्या होता है तो वन होता है, फिर माइनस टेन एक्स का डेरिवेटिव अभी जस्ट हमने ऊपर लिखा sec स्क्वायर x होता है, फिर plus x minus tan x और d by d x of x क्या होता है तो वन होता है, और sec x क्या होता है तो sec x का डेरिवेटिव याद रखना है आपको sec x tan x होता है, sec और cosec में ऐसे ही आता है, sec x tan x होगा और उसमें cosec x cot x होगा। बस हो गया हमारा फाइनल आंसर। तो यही हमारा फाइनल आंसर है। ठीक है, आगे इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, आपके पीछे जो फाइनल आंसर दिया हो ना वो यही आंसर है। तीन स्टेप में हमारा आंसर यहाँ पे हो गया सॉल्व। नाउ लास्ट क्वेश्चन, अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपका वो लेबनीज रूल काम आएगा इस क्वेश्चन में, देखना क्यों काम आएगा। तो ये d by d x of x upon sine n x है, तो देखो मैं इसको ऐसे भी लिख सकती हूँ, यहाँ पे d by d x of x और यहाँ पे साइन एक्स की पावर में यहाँ पे एन, ऐसे भी लिख सकते हैं। इस पावर को साइन स्क्वायर एक्स है तो साइन एक्स का होल स्क्वायर भी लिख सकते हैं, साइन क्यूब एक्स है तो साइन एक्स का होल क्यूब भी लिख सकते हैं। तो पावर अलग करने से आपको ईजी रहेगा। अब यहाँ पे अभी तो हमें जो रूल दिख रहा है, अभी तो हमें यहाँ पे दिख रहा है कि लेट जो हमारा U है वो हमारा x है और जो v है वो हमारा साइन x की पावर n है। तो अगर मैं x की जगह u रखूं तो ये u d by d x of u हो जाएगा और sin x की पावर n की जगह v रखूं तो ये u अपॉन v का डेरिवेटिव की फॉर्म में आ रहा है। तो वही v square v u dash minus यहाँ पे हो जाएगा u then v dash, यानी कि डेरिवेटिव। डैश बोलने का मतलब क्या है, u का डेरिवेटिव v का डेरिवेटिव। तो अभी तो फिलहाल हम जो हमारे पास है वही लिखें। तो ये क्या हो जाएगा, we square यानी कि साइन एक्स की पावर n तो हमारे पास पहले ही है और इसका भी यहाँ पे क्या हो रहा है, स्क्वायर हो रहा है। फिर साइन एक्स की पावर n तो हम एज इट इज रख रहे हैं और d बाई डी एक्स हम यहाँ पे किसका कर रहे हैं, x का कर रहे हैं। देन माइनस फिर आपका यहाँ पे x एज इट इज रहेगा और d by d x of किसका हो जाएगा, साइन एक्स की पावर n का हो जाएगा। ठीक है, तो ये तो आप इजीली कर लोगे। साइन एक्स की पावर n तो आपका एज इट इज हो गया, d by d x of x क्या होता है, वन होता है। अब माइनस एक्स, अब यहाँ पे हमें इसको करना है, तो इसको तो आप अच्छे से समझना क्योंकि यहाँ पे हमारे पास दो चीजें आ रही है। एक हमारे पास x, अगर मैं यहाँ पे साइन एक्स को लेट कि मैं साइन एक्स को अगर यहाँ पे आ, कुछ और वेरिएबल a ले लेती हूँ, ठीक है, मैं अगर इसको a लेती हूँ तो मेरे पास यहाँ पे क्या है, d by d x of sine x की पावर n है, यानी कि साइन एक्स की जगह मैं a रखूं तो यहाँ पे d by d x of a की पावर n है। तो a की पावर n जब आपको यहाँ पे दिख रहा है तो आपको पावर वाला फॉर्मूला लगाना है। तो पावर वाला फॉर्मूला आपके पास क्या है, d by d x of x की पावर n क्या होता है, n आगे आता है और इसमें से एक पावर यहाँ पे कम हो जाती है। तो यहाँ पे भी यही होगा, तो जो इसमें साथ हो रहा है यानी n और a की पावर एक यहाँ पे कम हो जाएगी। ठीक है, लेकिन अभी हमने पावर का डेरिवेटिव किया है, हमने यहाँ पर जो पावर जिसकी है उसका डेरिवेटिव नहीं किया है। तो यही आपका लेबनीज प्रोडक्ट रूल है कि अब यहाँ पे क्या होगा, हमने अभी पावर का किया, अब जो ये a बच गया है अब इस a का भी हम डेरिवेटिव यहाँ पर फाइंड करेंगे। तो कैसे करेंगे, तो अब फिर से देखो d by d x of sine, अभी ये इस चीज का, ये जो लेबनीज रूल है ना, ये इस इलेवेंथ क्लास में ओनली आपका introduction है, यहाँ पे सिर्फ एक दो क्वेश्चन का ही आपको देखने को मिल रहा है। तो ये सिर्फ इस यहाँ पे introduction दिया है, मेनली आप जो करोगे वो क्लास ट्वेल्थ में करोगे। ये पावर वाले को एक के साथ दो तीन चीजें आपकी यहाँ पर आएगी, दो तीन बार आपको यहाँ पे डिफ्रेंशिएशन अलग अलग करना पड़ेगा। तो पहले सबसे पहले यहाँ पे पावर का हो रहा है, तो पावर आगे आ गई और आपका साइन एक्स तो यहाँ पे एज इट इज रह गया और इसमें से पावर एक यहाँ पे क्या हो गई, कम हो गई। फिर अभी तो हमने पावर का किया, अब किसका डेरिवेटिव करेंगे, तो साइन एक्स का करेंगे। तो साइन एक्स का डेरिवेटिव आपका क्या होता है, तो वो हो जाता है आपका कॉस एक्स। तो हम यहाँ पे साइन एक्स की पावर एन माइनस वन और साइन एक्स का डेरिवेटिव हमारा यहाँ पे क्या हो गया, कॉस एक्स हो गया। तब इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं।
N cos x sine x की पावर एन माइनस वन लिख सकते हैं ना इसे? तो बस ये हो गया हमारा डेरिवेटिव। तो ये साइड में लिखा हुआ है आपको एज इट इज यहाँ से देख करके, और कहाँ पे कॉपी मार लेना है, सीधा जा करके यहाँ पे कॉपी मार लेना है, यानी कि इसकी जगह, इसकी जगह पे आपको कॉपी मार लेना। तो हमारा क्या आंसर आया, एक्स तो आपका यहाँ पे ये था ही पहले, और अब आपका यहाँ से आ गया इसका derivative n cos x sine x की पावर यहाँ पे आपका आ रहा है एन माइनस वन आ रहा है, और ब्रैकेट क्लोज, और डिवाइड में तो जो आपका था वो एज इट इज है साइन एक्स की पावर एन, और ये हमारा स्क्वायर। अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, इन पावर्स को अंदर लेके चले जाते हैं, या फिर रुको एक मिनट, अब हम यहाँ पे ये ब्रैकेट एक बार इसको ओपन कर देते हैं, एक्स को अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो साइन एक्स की पावर एन टू वन क्या हो जाएगा, साइन एक्स की पावर एन ही रहेगा, और यहाँ पे माइनस, तो ये हो जाएगा n x cos x sine x की पावर एन माइनस वन हो जाएगा। फिर डिवाइडेड बाय आपका यहाँ पे क्या रहेगा, डिवाइड में तो चाहे आप यहाँ पे साइन एक्स और ये टू अंदर लेके जाए तो ये टू एन हो गया, ठीक है। अब यहाँ तक आपने आंसर लिखा ना, तो अब भी आपका आंसर यहाँ पे राइट है, ये फाइनल आंसर हो गया। आगे हमें सॉल्व करने की जरूरत नहीं, बट हमें तो बुक का आंसर लेकर आना है, तो बुक का आंसर यहाँ पे क्या है आपका, तो उसके अकॉर्डिंग आंसर लेकर आएंगे। तो पीछे जो आंसर दिया हुआ है उसमें क्या किया हुआ है, साइन एक्स की पावर एन माइनस वन को यहाँ पे कॉमन लिया हुआ है, उसको नीचे से कट किया हुआ है, और जो बचा हुआ है वो आपका यहाँ पे आंसर है। तो हम साइन एक्स की पावर एन माइनस वन को कैसे कॉमन ले, तो आप यहाँ पे एक एग्जाम्पल से समझो। मैं यहाँ पे लेट करती हूँ कि एन यहाँ पे मेरा थ्री है, ठीक है, मैं एन को क्या लेट कर रही हूँ, थ्री है। अगर एन थ्री है तो ये साइन एक्स की पावर थ्री है, फिर ये साइन एक्स की पावर टू है, तो ये पावर थ्री है, ये पावर टू है, और ये थ्री इंटू टू आपका यहाँ पे सिक्स हो जाएगा। तो यहाँ थ्री है, यहाँ टू है, तो हम मिनिमम पावर को बाहर ले सकते हैं। तो यानी साइन एक्स की पावर एन माइनस वन को हम यहाँ से बाहर ले लेंगे, तो यहाँ पे पावर थ्री है, तो यहाँ एक साइन एक्स क्या हो जाएगा, बच जाएगा। समझ में आ रहा है? बिल्कुल वैसे ही समझना है इसको एग्जाम्पल लेकर के। अगर मैं एन इक्वल टू थ्री रखती हूँ तो ये मेरा यहाँ पे क्या हो जाएगा, साइन एक्स का क्यूब हो जाएगा, ये क्यूब ही हो जाएगा ना, एन की जगह थ्री रखा, फिर माइनस, अभी इसको नहीं देखते हम, सिर्फ पावर को देख रहे हैं, हमें पावर कैसे कॉमन लेनी है। और यहाँ पे मैं एज इट इज रख रही हूँ साइन एक्स कॉस एक्स, और यहाँ पे साइन एक्स की पावर क्या हो जाएगी, थ्री माइनस वन, तो ये हो जाएगी टू, और यहाँ पे क्या बच जाएगा, साइन एक्स की पावर आपकी टू एन है तो टू यानी टू इंटू थ्री यानी कि ये आपकी हो गई सिक्स। तो मैं यहाँ से साइन एक्स का स्क्वायर कॉमन ले लूँ, तो मैंने साइन एक्स का स्क्वायर यहाँ से कॉमन ले लिया, तो यहाँ से कौन बचा, ओनली बचा साइन एक्स बचा, और यहाँ से क्या बचा, एन एक्स कॉस एक्स बचा, और डिवाइडेड बाय यहाँ पे क्या हो गया, साइन एक्स की पावर आपका सिक्स हो गया। तो ये हम बाद में देखते हैं। तो आपको ये तो समझ में आ गया ना कि छोटे वाले को जब जस्ट एक छोटा, ये इससे एक ही तो छोटा है, एन अगर थ्री है तो ये टू है, एन अगर फोर है तो ये थ्री है, एन अगर फाइव है तो ये आपका यहाँ पे फोर है। तो ये तो समझ में आ गया ना। तो मैंने अगर छोटे वाले को कॉमन लिया तो यहाँ पे ओनली क्या बचेगा, यहाँ पे ओनली साइन एक्स बचेगा। ये समझ में आ गया, क्योंकि यहाँ पे इससे जस्ट एक ज्यादा है, यहाँ दो है तो यहाँ तीन है, यहाँ चार है तो यहाँ पांच है, तो चार कॉमन लेंगे तो सिर्फ यहाँ पे क्या बचेगा, साइन एक्स बचेगा।
तो ये यहाँ पे मैंने साइन एक्स की पावर n माइनस वन जब मैंने यहाँ पे कॉमन लिया तो यहाँ पे ओनली क्या बच गया, यहाँ ओनली बच गया आपका साइन एक्स बच गया, और यहाँ से ये तो कॉमन चला गया, तो ये हमारा x sine x cos x बच गया। देखो ये तो आपको एक लॉजिक मैंने समझा दिया, अगर आपको ये लॉजिक नहीं समझ में आया कि मैम यहाँ पे साइन एक्स क्यों बचा, तो मैं यहाँ पे इस साइन एक्स की पावर एन को चेंज कर सकती हूँ। कैसे चेंज कर सकती हूँ, तो देखो मैं पेंसिल से लिख के बताती हूँ। अब मुझे इसको चेंज करना है तो मैं यहाँ पे क्या करती हूँ, यहाँ नीचे देखो, अगर ये वाला तरीका नहीं समझ में आया तो ही ये वाला समझना। साइन एक्स की पावर यहाँ पे एन है और मुझे साइन एक्स की पावर n माइनस वन बाहर लेना है, तो मैं इसकी पावर में क्या कर देती हूँ, एक प्लस वन कर देती हूँ, एक माइनस वन कर देती हूँ। तो पहले मैं माइनस वन लिख देती हूँ, ठीक है। पहले एक मैंने माइनस किया है, मैंने मुझे क्योंकि एन माइनस वन चाहिए था तो मैंने माइनस किया, तो मुझे यहाँ पे प्लस भी करना पड़ेगा। ऐसे थोड़ी ना हर कुछ आप प्लस कर दोगे तो माइनस कर दोगे तो प्लस नहीं करना, बैलेंस करना पड़ेगा ना। तो अब यहाँ पे मैं क्या करती हूँ, साइन एक्स की पावर इस एन माइनस वन को अलग लिख लेती हूँ, इंटू साइन एक्स की पावर मैं वन को अलग कर देती हूँ, क्योंकि अगर बेस सेम है तो पावर क्या होती है, ऐड हो जाती है, तो ये वन यहाँ पे ऐड ही तो है। तो ये आपका यहाँ पे क्या बचा, साइन एक्स की power n minus one into sine x की पावर वन यानी कि साइन एक्स बचा। तो ये मैंने बाहर इसको मैंने ऐसे ही तो लिखा है, ये वाले को यानी साइन एक्स की पावर एन को मैंने यहाँ पे कैसे लिखा है, ऐसे ही तो लिखा है, साइन एक्स की पावर यहाँ पे n minus one into sine x लिखा है। ये कहाँ से आया तो समझ में आ गया, ये यहाँ से आया। अब मैंने साइन एक्स की पावर n माइनस वन को मैंने यहाँ पे बाहर ले लिया, साइन एक्स की पावर n माइनस वन को ये बाहर चला गया, ये बाहर चला गया, तो कौन बचा, ओनली साइन एक्स ही तो बचा। तो दो तरीके से आप इसको समझ सकते हो, ठीक है। तो ये आपका यहाँ बच गया। अब यहाँ पे आंसर नहीं है आपका, यहाँ डिनोमिनेटर से भी उसको कैंसिल किया हुआ है, तो डिनोमिनेटर में साइन एन माइनस वन होना चाहिए, बट यहाँ पे नहीं है। और अगर आपको टू एन को एन माइनस वन बनाना नहीं आ रहा है तो वो वहाँ पे जाना भी मत, नहीं बनाने आ रहा है तो कोई बात नहीं, हमें जो चाहिए हम वो वहाँ पे मल्टीप्लाई और डिवाइड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ, मैं टू एन को एन माइनस वन बनाने के बजाय, जोड़ तोड़ करने के बजाय जो मुझे चाहिए ना उसी का मैं यहाँ पे मल्टीप्लाई और डिवाइड कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे इंटू साइन एक्स की पावर टू एन जो है उसके अंदर मैंने साइन एक्स की पावर एन माइनस वन से मल्टीप्लाई भी कर दिया और डिवाइड कर दिया। ये ज़्यादा ईजी है। अब आप टू एन को एन माइनस वन बनाओगे तो कंफ्यूज हो जाओगे कैसे बनाएं, क्या जोड़ें क्या घटाएं, तो ये रहने दो। तो इस साइन एक्स की पावर एन माइनस वन से तो ये तो कैंसिल हो गया, और अगर मल्टीप्लाई में बेस सेम होता है तो पावर ऐड होती है और डिवाइड में पावर क्या होती है, सब्ट्रैक्ट होती है। या फिर आपको ये भी पता है कि नीचे से जब पावर ऊपर जाती है तो अपने साइन चेंज कर लेती है, तो ये ज़्यादा समझना आपके लिए ईजी है। तो sine x minus n x cos x हो गया, और अब यहाँ पे सिर्फ डिनोमिनेटर को सॉल्व कर लो, तो ये साइन एक्स हो गया, इसकी पावर कितनी है, टू एन है। अब ये एन माइनस वन ऊपर गया, प्लस का एन ऊपर गया तो माइनस का एन हो गया, माइनस का वन ऊपर गया तो ये यहाँ पे प्लस वन हो गया। अब बस आप इसको सॉल्व कर लो और ये आपका हो गया आंसर। और ये क्वेश्चन आपका यहाँ पर इम्पॉर्टेंट भी है, ठीक है, क्योंकि इसमें एक तो ये डबल लेबनीज रूल यहाँ पे लग रहा है और ये सोल्यूशन भी इसका इस तरीके से, तो सोल्यूशन तो आपके ऊपर डिपेंड है आप कैसे लिखते हो।
N x cos x हो गया और यहाँ पे साइन एक्स की पावर कितनी हो गई? टू एन में से एक एन गया, यानी टू टाइम एन है या वन टाइम है? टू टाइम एन में से वन टाइम एन गया तो ओनली एन बचा तो एन प्लस वन यहाँ पे आ गया। इजी अब उन्होंने इस पावर को अंदर लिखा हुआ है तो वो भी लिख देती हूँ, क्योंकि बहुत से बच्चे कहते हैं, मैम, आपका आंसर पीछे से मैच नहीं कर रहा है, जो बुक के पीछे आंसर दिया। इन्होंने पावर को इसके साथ दिया, sine n plus one x लिख दिया। तो ये हमारा हो गया फाइनल आंसर, ठीक है? तो बहुत अच्छे से कंसेप्ट क्लियर करके मैंने आपको समझाया, दो दो मेथड से समझा दिया। अभी भी अगर आपको कोई भी स्टेप लगता है कि मुझे नहीं समझ में आई, थोड़ा सा वीडियो पीछे करके आप इसको फिर से देखो, फिर से देखो न, तब भी नहीं समझ में आता है तब आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछोगे। और अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आपको मेरी ऐप पे जाके मिल जाएंगे, ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है? वहाँ से आप ये सारे पीडीएफ फॉर्म में पेपर को वहाँ से देख सकते हो। ओके, तो अब मुझे लगता है कि आपको सब कुछ समझ में आ गया। तो now it's time to say bye, thank you.